आज संदीपनी विद्या निकेतन पोरबंदर में आयोजित संदीपनी गौरव अवार्ड समारोह में उपस्थित परम पूज्य भाई श्री रमेश भाई ओझा जी, पूज्य प्रिय स्वामी श्री गोविंद गिरी जी महाराज जी, सम्मानीय श्रीमती नीमा बहन आचार्य वाचस्पति गुजरात विधानसभा, माननीय श्रीमती कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी, पूज्य आचार्य डॉक्टर राजा राम शुक्ला जी, उपस्थित सब सम्मानित व्यक्तिगण, मैं प्रोफेसर अच्युत सामंत हूँ। पहले सबको मैं चरण स्पर्श प्रणाम करता हूँ। आज मैं सो शरीर में ये पच्चीस साल का समारोह में उपस्थित हो नहीं पाया, इसलिए मैं आप सबसे क्षमा चाहता हूँ। लेकिन मैं भुवनेश्वर से ठहर के भी आप लोग सबको मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। विशेषतः भाई श्री को, संदीपनी अवार्ड कमेटी का सब मेंबर को मैं बहुत बहुत मेरा आभार व्यक्त करता हूँ। जो मैं जो काम करके आ रहा हूँ तीस साल से ज़्यादा, वो काम को सम्मान दिया गया है एंड मुझे महर्षि सम्मान से भूषित किया गया है। मैं इसको जरूर विनम्रता का साथ, आग्रह का साथ ग्रहण करता हूँ और मैं बहुत बहुत और एक बार आभार व्यक्त करता हूँ। मैं एक <clears throat> कर्मयोगी बोलने से अत्युक्ति नहीं होगा, सब लोग बोलते हैं। मेरा कहानी इसी प्रकार है। एक छोटा से बच्चा हुआ था, चार साल उम्र का, उड़ीसा का एक मफसल गांव में था। जब मुझे चार साल उम्र हुआ था, उसी टाइम मेरा पिताजी का हठात ट्रेन दुर्घटना में देहांत हो गया। हम लोग सात भाई बहन थे, विधवा माँ थे। मेरा पिताजी हम लोग आठ मेंबर परिवार के लिए कुछ भी छोड़ के नहीं गए थे, इसलिए हम लोग को बहुत दुख झेलना पड़ा। उस टाइम में नाइनटीन सेवेंटी हम लोग गांव में इधर उधर काम करके अपना जीवन बिताए, लेकिन एक काम अच्छा किए थे, साथ साथ सरकारी स्कूल में नाम दाखिल करके पढ़ाई किए थे। तो मेरा दुख, पॉवर्टी, हंगर, इसको मैं दो लाइन में बोलता हूँ। जी हम लोग आठ परिवार इतना गरीबी थे जो कि दो दिन में दो वक्त खाना मिलना मुश्किल होता था। मेरा माताजी का दूसरा साड़ी नहीं था नहाने के बाद परिवर्तन करने के लिए। इस दुख से भगवान ने अच्छा से आशीर्वाद करके लाया है। पच्चीस साल उम्र तक मैं मेरे लिए, मेरा परिवार के लिए संघर्ष किया। पच्चीस साल उम्र में ओनली पाँच हजार रुपया में मैं दो संस्था भुवनेश्वर में दो किराए मकान में शुरू किया था। Because गरीबी क्या होता है, भूखमरी क्या होता है, ये सबको मैं अच्छा से निभाया था। तो भगवान का आशीर्वाद इतना अच्छा हुआ, दोनों संस्था अभी पृथ्वी विख्यात हो गया है। एक संस्था है जिसके लिए भाई श्री से लेके सब लोग मुझे प्यार करते हैं, सारा दुनिया प्यार करते हैं मुझे। वो संस्था है Kalinga Institute of Social Science KISS, जिसका माध्यम से आज तक साठ हजार गरीब वनवासी आदिवासी बच्चों को समाज का मुख्य स्रोत में शामिल किया हूं शिक्षा माध्यम से। तीस हजार पास कर चुके हैं, तीस हजार कैंपस में है। सारा विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी संस्था है। एक आदिवासी विश्वविद्यालय में है, ए, ए, एन ए एक ही विश्वविद्यालय आदिवासी लोग के लिए सारा विश्व में है। आपका जानकारी के लिए इसको मैं चलाता हूं, मैं किसी से पैसा नहीं लेता हूं। मैं और एक जो संस्था किया था कीट विश्वविद्यालय, जहां सारा भारत पैंसठ देश से बच्चे पढ़ते हैं, वो विश्वविद्यालय का माध्यम से मैं किस को चला रहा हूं, तीस साल हो गया। इतने ही मुझे बोलना है जे भगवान का आशीर्वाद से इसको यहाँ तक लाने के लिए हिमालय जैसे समस्या को सामना किया हूँ, एवरेस्ट जैसे हतादार अनादार को भी सहन करना पड़ा है मुझे। लेकिन अभी लाखों लाखों बच्चे आदमी का रोजी रोटी बना है। आपका जानकारी के लिए दो लाइन बोल के मैं रखूंगा।
जे इतना सब कुछ करने का बाद भी बचपन से मैं एक बहुत अच्छा आध्यात्मिक बच्चा, उसके बाद आध्यात्मिक व्यक्ति बना हूँ। मेरा माध्यम से सारा उड़ीसा में पच्चीस से ज़्यादा मंदिर बनाया गया है, आध्यात्मिक केंद्र बनाया गया है। और सब कुछ होने का बाद भी मैं अपने आप को लोभ, मोह, माया, ममता, कोई भी आसक्ति से दूर रख के एक सरल, निर्मल, अविवाहित जीवन यापन एक किराया मकान में करता हूँ। तो इसलिए मुझे लग रहा है आज भाई श्री एंड आप सब लोग मुझे प्यार से महर्षि अवार्ड में भूषित किए हैं, मैं इसको आदर का साथ ग्रहण करता हूँ और आप सब लोग को भूई सी प्रशंसा करता हूँ जो मेरा काम को आप लोग सम्मान दिए। पुनः मैं क्षमा व्यक्त करता हूँ, क्षमा चाहता हूँ जे वहाँ मैं सो शरीर उपस्थित हो नहीं पाया। नमस्ते, प्रणाम।